हाँ, तो आज अपने कंप्यूटर की सेकंड क्लास है और खूब सारे कमेंट आ रहे थे कि सर ये हमारे R S C I T वाले बहुत, बिल्कुल सी ई टी में तो है ही है, और जो R S C I T की प्रिपरेशन कर रहा है उनके लिए तो रामबाण है, मतलब हंड्रेड परसेंट, मतलब क्योंकि उसमें नेगेटिव मार्किंग भी नहीं है, सत्तर क्वेश्चन आएंगे पूरे चेप देना, चिंता नहीं करें, आपके अठारह को पेपर है तो ये आराम आराम से मैं करवा दूंगा जब तक, क्योंकि ये जो आज की क्लास है पार्ट वन और पार्ट टू, ये थोड़े कॉम्प्लिकेटेड थे, थोड़े इसमें फैक्ट ज़्यादा है, बेसिक नॉलेज ज़्यादा है, इसलिए टाइम लग रहा है। बाकी तो इसके बाद में आपको मज़ा आने वाला है, वेरी इंटरेस्टिंग चीज़ें समझोगे, बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल है। पार्ट थ्री जो अपन नेक्स्ट करेंगे आगे, वो अपन फिर अपन बेसिक चीज़ें शुरू कर देंगे, एम एस वर्ड वगैरह, जिसमें अपन शॉर्ट जो कट होती है, control plus S, control plus Y, P सब पढ़ेंगे, वो बेसिक बातें अपन एम एस वर्ड में पढ़ेंगे, ठीक है ना, जो सारी बातें आ जाएगी। आज का जो पार्ट टू है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है कि इसमें सबसे बड़ी बात अपन ये पढ़ेंगे जनरेशन, मतलब कि कंप्यूटर का जो डेवलपमेंट हुआ, जो कंप्यूटर की जर्नी आज हम देख पा रहे हैं सुपर कंप्यूटर तक, ठीक है, सुपर कंप्यूटर तक कंप्यूटर को पहुंचने के लिए पांच पीढ़ियां हैं इनकी, ठीक है ना। कंप्यूटर कितनी पीढ़ियां हैं? पांच पीढ़ियां। प्रश्न तो ये भी आया हुआ है कि कंप्यूटर के डेवलपमेंट होने में वर्तमान तक कितनी पीढ़ियों का विकास हो चुका है, तो पांच जनरेशन का या पांच पीढ़ियों का डेवलपमेंट हो चुका है। पांचों पीढ़ियां अपन को लाइन से पढ़नी है कि जो पहली पीढ़ी थी उसका टाइम पीरियड क्या है, कहाँ से कहाँ तक के जो कंप्यूटर थे वो पहली पीढ़ी कंप्यूटर कहलाएंगे। पहली पीढ़ी की <clears throat> क्या तो ड्रॉबैक्स थे, क्या कमियां थी और क्या उनकी अच्छाइयाँ थी, वो अपन देखेंगे। फिर सेकंड जनरेशन आई, दूसरी पीढ़ी आई, उसमें कौन कौन से कंप्यूटर आए, उनमें क्या क्या बेनिफिट्स, क्या क्या ड्रॉबैक्स, सारे अपन देखेंगे। फिर तीसरी, चौथी और पांचवी, पांचवी पीढ़ी में जो कंप्यूटर वो सुपर कंप्यूटर आ गया था और उनके एग्जाम्पल। आपको ध्यान यह भी रखना है कि किस पीढ़ी में, कुछ एग्जाम्पल वेरी इंपॉर्टेंट है कि ये वाला जो कंप्यूटर है ये कंप्यूटर किस जनरेशन का है। फिर ये पूछेंगे कि आईसी का प्रयोग कौन से कंप्यूटर में होता था, आई इंटीग्रेटेड चिप जिसे अपन बोलते हैं, वो अपन अब आगे बात करेंगे, एकीकृत परिपथ, उसका प्रयोग कब किया जाता है, ट्रांजिस्टर का प्रयोग कौन सी पीढ़ी में किया जाता है। ये सारी बातें आपको बड़े ध्यान से पढ़नी है। और वर्तमान में आपको पता है इंटरनेट का भी प्रयोग होने लग गया, तो इंटरनेट का और डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट ये सब जितने भी वेबसाइट हैं वगैरह, इनका प्रयोग कौन सी पीढ़ी में होने लग गया, तो पांचवी पीढ़ी में होने लग गया। सुपर कंप्यूटर का प्रयोग पांचवी पीढ़ी में होने लग गया। तो ये सारी बातें एक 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 चीज़ पढ़नी है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि जितने मैथ्स को अपन समझ समझ के पढ़ते हैं, फिजिक्स को समझ के पढ़ते हैं, वैसे ही कंप्यूटर को भी बड़े ध्यान से पहले समझना है, मेरे को ध्यान से सुनना है, उसके बाद में ही नोट्स बनाने हैं। ज़बरदस्त आपको चीज़ें समझने को मिल रही है। जिस दिन कंप्यूटर का कोर्स पूरा करा दूंगा पाँच सात दिन में, उसके बाद देखना भले ही वो सौ डेढ़ सौ पेज की नोटबुक तो आपकी भर जाएगी, लेकिन एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, मज़ा आ जाएगा, ठीक है ना। तो ध्यान से समझें और हेडिंग लगाएं आज की।
वो है कंप्यूटर के डेवलपमेंट की पीढ़ियाँ। थोड़ा मैंने अपने शब्दों में लिख दिया है, कंप्यूटर के विकास की यात्रा, कंप्यूटर के विकास की पीढ़ियाँ या फिर कंप्यूटर की पीढ़ियाँ, ठीक है ना। तो कंप्यूटर की कुल पांच पीढ़ियाँ हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। बात अपन फर्स्ट जनरेशन की करें, इंग्लिश मीडियम वाले आराम से मेरी बात सुन के इंग्लिश में ट्रांसलेट का, का मतलब समझ लेंगे। प्रथम पीढ़ी या फर्स्ट जनरेशन, पहली इंपॉर्टेंट बात ये कि इसका टाइम पीरियड मतलब क्यों, कहाँ से लेके कहाँ तक अपन पहली जनरेशन के नाम से जानते हैं। तो पहला क्वेश्चन यही है, 1942 से लेके 1965 का जो टाइम पीरियड है वो पहली जनरेशन का है, पहली पीढ़ी का है। तो कंप्यूटर की पहली पीढ़ी कहाँ से कहाँ तक, 1942 से 1965, एक प्रश्न तैयार। दूसरा फिर ये कि जो पहली पीढ़ी के कंप्यूटर थे उसमें हार्डवेयर कौन सा यूज किया जाता था, क्या जो अभी वाला यूज हो रहा है वही हो रहा है, क्या उनकी स्पीड अच्छी थी, क्या उनकी कैपेसिटी जो स्टोरेज कैपेसिटी अच्छी थी, सिम, सिम भंडारण क्षमता थी क्या, थी नहीं थी, स्लो चलते थे, गर्म ज़्यादा होते थे, वगैरह वगैरह। तो मैं मोटा मोटी एक ही बात बता दूं कि पहले जो पहली पहली पीढ़ी का जो कंप्यूटर बना था बयालीस से पैंसठ के टाइम में, उतना अच्छा नहीं था, स्लो चलता था, मंद गति थी उसकी, है ना, स्पीड कम थी, स्टोरेज कैपेसिटी भी बहुत कम थी, है ना, सीमित भंडारण क्षमता थी, और जल्दी से गर्म होता था, गर्म भी जल्दी मतलब हीट हो जाता है कंप्यूटर, उसको बंद करना पड़ता है। ये सारे इश्यूज थे, खैर वो अपन पढ़ेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन आएगा हार्डवेयर। तो इसमें इलेक्ट्रॉनिक सर्किट, इसका जो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होता था, जिसका ये मतलब अपना सीपीयू मान लीजिए, उसमें वैक्यूम ट्यूब, बस ये है सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्या क्वेश्चन हजारों बार आ चुका है, क्या कि किस पीढ़ी के कंप्यूटर में वैक्यूम ट्यूब या निर्वात ट्यूब का प्रयोग किया जाता था। तो पहला क्वेश्चन तो यही हो गया कि पहली पीढ़ी की जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब या निर्वात ट्यूब का प्रयोग किया जाता था। पूरी बात बता देता हूं, लिखिए, आराम से साइड में उतार सकते हो। ये ऐसी एक वैक्यूम ट्यूब होती है, आराम से आप इसको एक बार मैं बड़ा कर देता हूं, ठीक है, इसको आप देख सकते हैं भाई, ये वैक्यूम ट्यूब है, ठीक है ना, इस तरह की ये वैक्यूम ट्यूब्स होती है, इनका प्रयोग किया जाता था पहली जनरेशन में। हालांकि डायग्राम बता के कोई अपन को वो नहीं, पीएचडी का क्या नाम से प्रैक्टिकल नहीं करना, बट ऐसी वैक्यूम ट्यूब होती है जो फर्स्ट जनरेशन के उन कंप्यूटर्स के अंदर इसका यूज होता था, ठीक है ना, ये चीज़ आपको समझनी है। तो पहली बात तो ये होगी वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया जाता था। फिर मैंने आप, मेरी आदत है कि मैं कुछ एक चीज़ साइड में डाल ही देता हूँ। वैक्यूम ट्यूब का जो आविष्कार किया था वो किया था सर जॉन एम्ब्रोज फ्लेमिंग ने 1904 ईस्वी के अंदर, ठीक है, क्योंकि अभी अपन 1900 की बात कर रहे हैं, इन्होंने 1904 में ही इसका आविष्कार कर दिया था, लेकिन ईयर भले ही ना याद रहे, ईयर कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, बस किसने किया था आ सकता है, क्योंकि अपन थोड़ी लेवल की तैयारी कर लेते हैं। अब क्योंकि कोई सा भी एग्जाम हो आप दे सकते हो। सर जॉन एम्ब्रोस फ्लेमिंग ने जो है वैक्यूम ट्यूब का आविष्कार किया था। तो पहली बात यह कि हार्डवेयर कौन सा, वैक्यूम ट्यूब। वैक्यूम ट्यूब का प्रथम पीढ़ी में प्रयोग हुआ, हो गया, छपेगा ये। फिर बेसिक नॉलेजेबल बात, गति मंद थी। ये क्वेश्चन में आया हुआ है कि किस जनरेशन के अंदर मंद गति, सीमित भंडारण क्षमता, ताप नियंत्रण में भी असुविधा थी, मतलब जल्दी से कंप्यूटर गर्म हो जाते थे। ये सारी बातें कौन सी जनरेशन कंप्यूटर में है, तो ये पहली जनरेशन यानी पहली पीढ़ी में, ठीक है। फिर सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि मशीनी भाषा और असेंबली भाषा और निम्न स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा का प्रयोग यहाँ पर होता था। अब दिमाग में आती कि मशीनी भाषा और असेंबली भाषा ये कौन सी होती है, हम तो हिंदी जानते हैं, अंग्रेजी जानते हैं, है ना। तो भाई मशीनी भाषा ये होती है कि मशीनी भाषा को इंसान पढ़ नहीं सकता। उसमें ऐसा जैसे आपने कहा कि हेलो हेलो मिस्टर, आप कौन, हेलो है ना, व्हाट इज़ योर नेम, आपने लिखा व्हाट इज़ योर नेम, या फिर आपने लिखा कि जयपुर कहाँ पर है, है ना, वेयर इज़ जयपुर, कब ने कुछ भी डायल ऐसा किया तो उसमें अपन ने लिख दिया, अभी तो इंग्लिश में लिखा, जैसा लिखा हुआ दिख रहा है, है ना, कि माय नेम इज़ वगैरह, तो सीधा सीधा कि माय नेम इज़ वो आ गया। लेकिन ये मशीनी जो भाषा होती है इसमें जीरो वन होता है, बाइनरी अंक होते हैं ना, जीरो वन, बाइनरी अंक बोलते हैं उनको। तो जीरो वन ऐसे जीरो वन, आपने कहा कि माय नेम इज़ मनीष, तो इसमें क्या आ जाएगा, zero one zero one one zero one ऐसा आएगा, अपन समझ नहीं पाएंगे लिखा हुआ क्या है। तो ये दिक्कत थी। ये मशीनी भाषा ये होती है। असेंबली भाषा, असेंबली भाषा ये, ये असेंबल मतलब मशीनी भाषा को एक असेंबल करने के लिए एक सॉफ्टवेयर होता है, वो असेंबलर होता है। और असेंबली भाषा भी, हालांकि असेंबली भाषा एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, इसे मतलब जैसे प्रोग्राम बनाते हैं अपन, देखो वैसे तो ये अपन बड़ा कोर्स करते हैं ना जब कंप्यूटर का भी सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का जब कोर्स किया जाता है तब दोनों के बारे में पीएचडी की जाती है। C, C plus plus, dot net, dot net, Java language जब जब सीखते हैं तब पता चलता है। लेकिन मोटा मोटी अभी यह समझ लो कि ये वो भाषाएं होती है जिनको अपन पढ़ नहीं सकते, लेकिन असेंबली भाषा को इंसान पढ़ सकता है, असेंबली भाषा को इंसान पढ़ सकता है, बट फिर भी ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। तो एक जैसे प्रोग्राम बना के रखते हैं ना अपन, कोई भी प्रोग्राम बनाया अपने सॉफ्टवेयर बनाया तो उसमें एक पूरे बल्क में लिखा हुआ आता है, फिर उसे अपन को पहले उसको आइडेंटिफाई करना पड़ता है, समझना पड़ता है, उसके बाद में अपन उसके बारे में कुछ लिख पाते हैं। तो ये भी एक टाइम कंज्यूमिंग मामला था, ठीक है। और प्रोग्रामिंग भाषा भी थी ना तो भी निम्न स्तरीय थी, है ना, बड़ी मतलब मुश्किलें थी। तो ये पहली जनरेशन है। फिर भी मैंने आपके लिए एक टेबल बना के लिख दी है, मेरी आदत है कि एक अच्छा नॉलेज आपके पास में होना चाहिए, ठीक है। तो एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, मशीनी भाषा व असेंबली भाषा में बेसिकली अंतर क्या है, difference between machine language and आपके असेंबली लैंग्वेज। तो मशीन मशीनी भाषा में बाइनरी जो संख्या है वो जीरो और अंक, ये जीरो और वन, ये बाइनरी अंक का प्रयोग किया जाता है। और ये क्योंकि मनुष्य फिर आपको पता है जीरो वन, जो भी मैंने आपको एग्जाम्पल भी दिया उसको समझ नहीं सकते।
असेंबली भाषा में प्रोग्राम ये एक प्रोग्रामिंग भाषा है, ठीक है, प्रोग्राम की तरह। और इसमें क्या होता है कि मनुष्य द्वारा पढ़ी तो जा सकती है, बट इसमें इंस्ट्रक्शंस के समूह होते हैं, मतलब सूचना देने के ग्रुप होता है पूरा बड़ा। जैसा अपन को कुछ नाम देखने तो बड़े मात्रा में लिखा हुआ रहता है, उसको फिर आइडेंटिफाई करके अपन को करना पड़ता है। प्रोग्राम ऐसा ही होते हैं लैंग्वेज। तो ये ध्यान रखना पड़ेगा कि ये थोड़े से डाउट थे हमारे फर्स्ट लैंग्वेज फर्स्ट जनरेशन में, क्योंकि पहली पीढ़ी में मशीनी भाषा और असेंबली भाषा का प्रयोग किया जाता था, जो कि काफ़ी कठिन था, और प्रोग्रामिंग भाषा भी थी तो निम्न स्तरीय थी, ठीक है ना। अब चलो ये तो चलो आप ये एग्जाम में प्रश्न ये आया था कि निम्न में से किस पीढ़ी में, किस पीढ़ी के कंप्यूटरों में मशीनी भाषा और असेंबली भाषा का प्रयोग किया जाता था, तो वो याद कर लेना। फिर एग्जाम्पल आता है कि ये वेरी इंपॉर्टेंट, इनाइक, E N I S ENIAC, EDVAC, I B M छह सौ पचास है ना, यूनिवैक, एडसेक, आई बी एम सात सौ एक और मार्क फर्स्ट। ये जितने ज़्यादा कर सकते हो, जिसमें इनेक और एडहेक वेरी इंपॉर्टेंट है, यूनिवैक और आपके ये एडसेक, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रिपीट क्वेश्चन है। ऐसा लिखा आएगा कि एडवैक E D V S C, ठीक है, ये जो कंप्यूटर है ये किस पीढ़ी का कंप्यूटर है, ये एग्जाम्पल है, ये पहली जनरेशन के पहली पीढ़ी के कंप्यूटरों का एग्जाम्पल है, ठीक है ना, उदाहरण है ये सब। तो ये उदाहरण आपको याद करने पड़ेंगे, प्रैक्टिस करो बार बार, आराम से हो जाएंगे। वैसे भी मैं आपको कुछ जुगाड़ बताऊंगा सिस्टम, है ना, इनेक एडवेक इनके बारे में आपको जानना भी है थोड़ा सा, तो मैंने आपको लिख भी दिया है। एक तो अपन को इनेक के बारे में जानना है, एडवेक के बारे में जानना है, यूनिवेक के बारे में, एडसेक के बारे में, इन चारों के बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये चारों के चारों, बस बाकी भले ना याद करना, पहली जनरेशन के बाकी मार्क वगैरह भली मत करना, लेकिन ये चारों याद कर लेना कि पहली जनरेशन में कौन कौन से चार कंप्यूटर थे, तो ये है। इन्हें की फुल फॉर्म, वैसे फुल फॉर्म सबकी याद करने की जरूरत नहीं है, एक आधी मैंने लिख दी है, वैसे जरूरत नहीं है फुल फॉर्म तो। Electronic numerical integrated integrator and computer है, इसका निर्माण किया था, वो वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा गया था। अ, अपने देखो कंप्यूटर वीडियो में भी आता है, अभी वीडियो की वैकेंसी आ रही है, वीडियो के अंदर भी प्रश्न आया था, आपके जेल प्रहरी वाले एग्जामों में आता है, राजस्थान पुलिस कांस्टेबल में कंप्यूटर आता है, इन सभी एग्जामों में। इसके अलावा जो आईटी वाले और भी कंप्यूटर वाले जो एग्जाम होते हैं उन सबके अंदर आर्टिफिशियल वगैरह उनमें भी क्वेश्चन आता है। तो इसका निर्माण वेरी इंपॉर्टेंट है, जीपी एकर्ट और जॉन मंचाली ने जो है वो इनेक का निर्माण किया था, आविष्कार किया था। वैसे एडवेक का निर्माण किया था जॉन वॉन न्यूमैन ने, ठीक है ना, ये थोड़ा सा याद कर लेना दो। बाकी सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो ये है, रिपीट क्वेश्चन है। पहली बात तो ये, इसका साधारण सा नाम है यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर, हालांकि नाम की फुल फॉर्म नहीं है ये, बस इसको सिंपल इस नाम से जाना जाता है, ठीक है ना, इस साधारण नाम से इसको जाना जाता है, ये ध्यान इस नाम से जाना जाता है, समझना इस बात को, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। ये भी पूछा गया प्रश्न है, पूछा गया प्रश्न है, मैं आपको कभी टेस्ट लूंगा तो बता दूंगा कि कौन से ईयर में पूछा गया था। यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर, ये यूनिवैक का ही फुल फॉर्म मान लीजिए, चाहे इसको साधारण नाम से जाना जाता है।
इसकी खास बात क्या है, ये बना तो अमेरिका में था। अमेरिका में जब जनसंख्या की ऐसा मान लीजिए काउंटिंग हुई थी, जनसंख्या के अंदर इसका यूज किया गया था बेसिकली, वहाँ की जो पॉपुलेशन सेंसस है उसमें। तो पहली बात वो तो खैर है ही है, पहला तो ये कि विश्व का पहला कंप्यूटर है ये, सबसे बड़ी बात, विश्व का फर्स्ट कंप्यूटर जिसका प्रयोग कमर्शियल यूज के लिए किया गया। कमर्शियल का मतलब है वाणिज्य प्रयोग के लिए किया गया, कमर्शियल मतलब बिजनेस में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा कंप्यूटर, कौन सा कंप्यूटर ऐसा है जिसका यूज कमर्शियल या वाणिज्यिक प्रयोग के लिए किया गया, तो आपका यूनिवैक हंड्रेड परसेंट। अरे कहां मिलेंगे इतने जबरदस्त, इसको उतार लेना और फिर इनको याद कर लेना। निर्माण अमेरिका में हुआ उन्नीस सौ इक्यावन के अंदर, अमेरिका में जनगणना जो ब्यूरो आया था उसके अंदर इसका इस्तेमाल किया गया था। हालांकि मैंने ऐसे लिख दिया, बाकी मेन चीज तो यही है, और निर्माण भी देखना अमेरिका के अंदर ये बना। फिर एडसेक में क्या मामला है, ये प्रथम कंप्यूटर जो डेटा स्टोरेज वाला है, है ना, ये थोड़ा बहुत मतलब दुनिया का पहला कंप्यूटर बना एडसेक, जो है तो पहली पीढ़ी का, बट ये डेटा स्टोरेज करने वाला कंप्यूटर है, इसमें डेटा स्टोर होता था। ये बड़ी चीज है, विश्व का प्रथम कंप्यूटर जो डेटा स्टोरेज वाला कंप्यूटर है। तो पहली जनरेशन अपन ने कंप्लीट कर ली। प्रथम पीढ़ी का टाइम पीरियड उन्नीस सौ बयालीस से पैंसठ है। इसमें वैक्यूम ट्यूब ट्यूब का प्रयोग होता है, मशीनी असेंबली भाषा का प्रयोग इसमें अंदर होता था। इनहैक, एडहैक, यूनि, यूनिवैक और एडसेक, ये एग्जाम्पल मत भूल जाना, बाकी सब आपके सामने मैंने लिखा दिया है। बात करते हैं दूसरी पीढ़ी की, सेकंड जनरेशन की। वापस वही क्वेश्चन आएगा, वो पचपन तक पढ़े अपन है, पचपन था ना, देखो पहली जनरेशन कहाँ है, पहली जनरेशन थी अपने टाइम पीरियड ये रहा उन्नीस सौ बयालीस से पचपन करो यार इसको, है ना, ये मैंने पैंसठ लिख दिया क्या, इसको पचपन कर लो भाई, ओके कोई दिक्कत नहीं है। उन्नीस सौ बयालीस से पचपन का जो टाइम पीरियड है वो है फर्स्ट जनरेशन। सेकंड रहेगा अपना छप्पन से पैंसठ, छप्पन से पैंसठ सेकंड रहेगा, वो कोई बात नहीं, टाइम पीरियड एडजस्ट कर लेना। तो दूसरी पीढ़ी जो है वो उन्नीस सौ छप्पन से पैंसठ का टाइम पीरियड है। इसमें जो हार्डवेयर लगा, सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस पहले के अंदर अपन को हार्डवेयर अपन ने पढ़ा था, उसमें क्या था, उसमें थी वैक्यूम ट्यूब। इसमें वैक्यूम ट्यूब की जगह ट्रांजिस्टर का प्रयोग किया जाएगा। हालांकि मैं अगर वर्तमान परिदृश्य में देखूं, एट प्रेजेंट देखूं, तो मोबाइल, टेलीविजन, टेलीफोन सब के अंदर ट्रांजिस्टर लगे होते हैं। ट्रांजिस्टर का मतलब होता है ये लाइट को कंट्रोल करता है। भाई जो विद्युत है, विद्युत का जो प्रवाह है, जो लाइट आ रही है कहीं कम ज़्यादा न हो जाए, उसका कंट्रोलर है, उसका प्रवाह को रोकता है, ठीक है ना। तो आजकल सब में ट्रांजिस्टर लगा होता है, लेकिन दूसरी पीढ़ी के जनरेशन में वेरी इंपॉर्टेंट है, यही प्रश्न आएंगे, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हार्डवेयर से ही पूछा जाएगा कि किसमें कौन सा हार्डवेयर लगा था। तो पहली में क्या लगा था? वैक्यूम ट्यूब। दूसरे में क्या लगेगा? ट्रांजिस्टर, वेरी इंपॉर्टेंट है। स्टोरेज इसमें होता था कि हाँ थोड़ा बहुत स्टोरेज होने लग गया है, और इसके लिए चुंबकीय कोर या चुंबकीय टेप या मैग्नेटिक डिस्क का प्रयोग। डिस्क जानते हो ना, इज लाइक मतलब इसमें कंप्यूटर के अंदर सीपीयू जो बॉक्स होता है उसमें एक स्टोरेज का भी एक ऑप्शन डाल दिया। चुंबकीय कोर बोलते हैं, चुंबकीय टेप बोल दो, चुंबकीय डिस्क बोल दो। तो डिस्क होती है सीडी ड्राइव जैसा, तो वैसी होती है, उसके अंदर स्टोरेज डेटा स्टोरेज होता था, उसको अपन बाहर भी निकाल सकते हैं। तो स्टोरेज के लिए इसका प्रयोग किया जाता था। हालांकि इसमें थोड़ी स्टोरेज में वृद्धि भी की, पहले में स्टोरेज कम था, इसमें स्टोरेज थोड़ी ज़्यादा होने लग गया है ना। स्टोरेज का मतलब समझते हो ना आप, डेटा को स्टोर करना। और ताप में भी थोड़ी कमी आई, कंट्रोल किया, उसमें कंप्यूटर जल्दी गर्म होते थे, इसमें उतना जल्दी नहीं। और उसमें निम्न स्तरीय भाषा प्रयोग होता था, इसमें उच्च स्तरीय भाषा का प्रयोग होता है। अगर एग्जाम्पल याद कर लेते हो, क्योंकि ये चीज पूछी गई थी, बेसिक, कोबोल और फोर्टन, ठीक है ना, फोर्ट रन, फोर्ट्रन बोल दो चाहे। ये तीन एग्जाम्पल है, वन टू थ्री, तीन उच्च स्तरीय भाषाओं के मैंने नाम लिखे हैं। ये ऑथेंटिक बुक के एग्जाम्पल है, तो इनको अगर हो सकता हो तो कोशिश कर लो, है ना। ऐसा आया था कि कोबोल भाषा का प्रयोग, कोबोल भाषा का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटर में किया गया था, तो बेसिक, कोबोल और फोर्ट्रन जो है भाषाओं का प्रयोग इसमें होने लग गया। और ट्रांजिस्टर का मैंने एक लास्ट में लाइन लिख दी है भाई, ट्रांजिस्टर का आविष्कार किया था विलियम शॉकले, जॉन बार्टिन और वाल्टर बार्टिन, तीनों का नाम आता है, कोई एक नहीं, तीनों ने मिलकर ट्रांजिस्टर का प्रयोग किया था, जो कि बहुत अच्छी उपलब्धि है। बाकी दूसरी पीढ़ी के या सेकंड जनरेशन के अपन कंप्यूटरों का एग्जाम्पल लें कि इस जनरेशन में कौन कौन से कंप्यूटर आते हैं, तो एक तो आई बी एम चौदह सौ एक, हनीवेल दो सौ बहुत बार पूछा गया है, हनीवेल two hundred, C D C सोलह सौ चार और पी डी पी आठ। प्रैक्टिस कर लेना। आई बी एम आपको पता है अमेरिका की एक कंपनी भी है, वही है आई बी एम चौदह सौ एक। हनीवेल पूछा गया था, हनीवेल टू हंड्रेड, सी डी सी सोलह सौ चार और पी डी पी आठ, ये सेकंड जनरेशन है, ठीक है ना, वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद में तीसरी पीढ़ी की मैं अगर बात करूं तो वो पैंसठ तक थी, तो ये चली जाएगी छियासठ से पिचहत्तर, ठीक है। इसमें हार्डवेयर चेंज हो गया क्या? बिल्कुल। देखो पहले में हार्डवेयर कौन सा था? वैक्यूम ट्यूब। दूसरे में कौन सा था? दूसरे में भी अपन ने पढ़ा वैक्यूम ट्यूब की जगह ट्रांजिस्टर, और अब आ गई आईसी। सुना होगा, अरे यार मेरे कंप्यूटर की आईसी जल गई है ना, ऐसा बहुत बार होता है कि भाई साहब आपके तो कंप्यूटर की आईसी जल गई है। आईसी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, रिपीट क्वेश्चन है। इंटीग्रेटेड सर्किट इसको बोला जाता है, हिंदी में एकीकृत परिपथ। ध्यान रखना हिंदी में भी ये वर्ड लिखा था एक बार, तो जरूर ध्यान रखें, इंटीग्रेटेड सर्किट या इंटीग्रेटेड परिपथ या एकीकृत परिपथ। देखो इसको कभी-कभी ये भी लिखा जाता है इंटीग्रेटेड, ऐसा इंग्लिश हिंदी मीडियम वाले भी ये भी ध्यान रखना, इंटीग्रेटेड परिपथ, या फिर ये भी लिखा हुआ आता था, आया था इंटीग्रेटेड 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 सर्किट, ठीक है ना, इंटीग्रेटेड सर्किट जैसा इसमें लिखा हुआ है ना इंग्लिश में, उसी को ट्रांसलेट करके भी लिख दिया जाता है। तो आपको हिंदी इंग्लिश दोनों याद करनी है। वैसे पता चल जाएगा आई सी, आई का मतलब इंटीग्रेटेड है और सी का मतलब सर्किट है। तो एकीकृत परिपथ का प्रयोग होने लग गया। और वही बात है, मैं लिख देता हूँ साइड में जितना हो सकता हो। जे एस किल्बी ने इस आईसी का जो आविष्कार किया था या डेवलपमेंट किया था, वो किया था आई जे एस किल्बी ने। ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान रखें। सबसे बड़ी बात यही है कि तीसरी पीढ़ी में किस हार्डवेयर का प्रयोग किया जाता है या फिर आईसी का प्रयोग किस जनरेशन में किया जाने लगा, थर्ड में, तीसरी में, ठीक है। स्टोरेज कैपेसिटी सेम सेकंड की तरह ही, वही चुंबकीय चिप या कोड इसका प्रयोग इसमें किया जाता है जो दूसरे में किया जाता था। अब थोड़ी रिमोट प्रोसेसिंग, जो रिमोट वाला काम है, रिमोट का मल्टी प्रोग्रामिंग एक साथ, पहले तो एक प्रोग्राम एक बारी में, मल्टी प्रोग्रामिंग, ये कुछ इस युग का थोड़ा सा आरंभ हुआ। तो तीसरी पीढ़ी में थोड़ा सुधार इन्होंने किया। एग्जाम्पल वेरी इंपॉर्टेंट है भाई, आईबीएम 360। अब देखो दूसरी पीढ़ी में आईबीएम 1401 है, 1401 है और दूसरी पीढ़ी है, मतलब चार जिसमें और टू टू जा फोर, दो के टेबल वाला, और इसमें आईबीएम में तीन की टेबल वाला, थ्री तीन की टेबल वाला, तो भाई तीसरी में आएंगे, ऑफकोर्स ही बात है। तो आईबीएम 360 तीसरी पीढ़ी में आया हुआ क्वेश्चन है, लेकिन जो तीन के पहाड़े में आता है वो तो तीसरी पीढ़ी होगी ना, तो आईबीएम में कंफ्यूजन होना ही नहीं है। वो चौदह सौ वाला उसमें चार आ रहा है, वो दो की टेबल में आ रहा है, तो दूसरी पीढ़ी में, ये तीसरी पीढ़ी में। अब तीसरी दूसरी बात यह है कि उसमें पीडीपी आठ था, पीडीपी आठ, आठ भी दो के टेबल में आता है, और ग्यारह है, ये पीडीपी ग्यारह है, तीन भी विषम संख्या, ग्यारह भी विषम संख्या। देखो मैंने ऐसे एडजस्ट कर रखा है, कभी भूलते नहीं है, क्योंकि ये अपने आर एस प्रीलिम्स के अंदर भी क्वेश्चन आते हैं कंप्यूटर के, ज़बरदस्त तरीके से आपको तैयारी हो जाएगी। और इसको बुरोक बोल दो चाहे बीच पैंसठ सौ याद कर लेना, वेक सात सौ पचास, डिफरेंट है, बार बार प्रैक्टिस करने से आएगा, लेकिन कंफ्यूजन वाली चीज़ मैं याद करवा दूंगा, ये मेरी गारंटी है, चिंता नहीं करें। तो तीसरी पीढ़ी में कौन सा हार्डवेयर है, आईसी। अब है भाई चौथी पीढ़ी। चौथी पीढ़ी में उन्नीस सौ छिहत्तर, वो पिचहत्तर तक था ना, हाँ पिचहत्तर तक था। तो टाइम पीरियड छिहत्तर से eighty nine, seventy six eighty nine time period है चौथी पीढ़ी का। हार्डवेयर लगा इसमें माइक्रो प्रोसेसर। सबसे इंपॉर्टेंट बात तो यही है कि माइक्रो प्रोसेसर कौन सी पीढ़ी में लगा है, तो वो लगा है हार्डवेयर में। और एक वी एल एस I, ये भी एक सॉफ्टवेयर है, वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन है, ठीक है ना। इसकी फुल फॉर्म भी मैंने लिख दी है यहीं पर, ये रट लेना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तीसरी पीढ़ी में, सॉरी चौथी पीढ़ी में काफी अच्छा सुधार हो रहा है। स्टोरेज अधिक बढ़ा दिया इन्होंने, स्टोरेज कैपेसिटी बढ़ जाएगी। माइक्रो प्रोसेसर व मिनी कंप्यूटर का, माइक्रो प्रोसेसर तो क्या रही, और जो मिनी कंप्यूटर होते हैं उनका आरंभ हो गया। भारत का अगर मैंने माइक्रो प्रोसेसर की बात लिखी है, बहुत तगड़ी बात है ये, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो जो जो चीज़ें इंडिया में हुई है वो तो क्या ही कहना, उनके बारे में तो अपन को पढ़ना ही पढ़ना है, क्योंकि वो तो हंड्रेड परसेंट मोस्ट हो जाता है। तो भारत का पहला माइक्रो प्रोसेसर, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट है, भारत का पहला माइक्रो प्रोसेसर का नाम है शक्ति। इंग्लिश मीडियम में, इंग्लिश में भी शक्ति कहते हैं। भारत का पहला माइक्रो प्रोसेसर शक्ति है, जो आईआईटी मद्रास है ना, उसके द्वारा नवंबर 2018 में बनाया गया, ठीक है। तो ध्यान रखें, वेरी इंपॉर्टेंट है। तो चौथी पीढ़ी में कौन सा हार्डवेयर आ गया? माइक्रो प्रोसेसर। एक बार फिर से रिवाइज करो, पहली पीढ़ी में वैक्यूम ट्यूब, दूसरी पीढ़ी में, दूसरी पीढ़ी में अपने आया था, और क्या नाम उसका, वैक्यूम ट्यूब के बाद में दूसरी पीढ़ी अपनी आई थी, उसमें हार्डवेयर का नाम बोल रहा हूँ भाई मैं, ट्रांजिस्टर, सॉरी ट्रांजिस्टर, ठीक है। तो पहली पीढ़ी में, पहली पीढ़ी के अंदर वैक्यूम ट्यूब, दूसरी में ट्रांजिस्टर, तीसरी में आईसी है ना, इंटीग्रेटेड सर्किट, इंटीग्रेटेड मतलब एकीकृत परिपथ, और चौथी पीढ़ी में आ गया वो अपना ये आपके सामने है ही माइक्रो प्रोसेसर। और इंडिया में माइक्रो प्रोसेसर नवंबर 2018 के अंदर बना, जिसका नाम है शक्ति, ठीक है। किसने बनाया? आईआईटी मद्रास के इंजीनियरों ने। और एग्जाम्पल आईबीएम पीसीएक्सटी, आईबीएम मतलब अमेरिका की कंपनी है, वो कंपनी अपना नाम पहले लगाती है, तो आईबीएम पीसीएक्सटी, ठीक है, ये है। और एप्पल, एप्पल अब ये ध्यान रखना, एप्पल का आरंभ भी इसी जनरेशन में हो गया, एप्पल टू, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, चौथी पीढ़ी, ठीक है ना। दो एग्जाम्पल ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें तो ज़्यादा क्वेश्चन यही आया था। एक तो वीएलएसआई का प्रयोग कौन सी पीढ़ी में होने लग गया, माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग कौन सी पीढ़ी में होने लग गया, और भारत का पहला माइक्रो प्रोसेसर का क्या नाम है, कहाँ बनाया गया था। ये दो तीन क्वेश्चन ये, ये और ये चीज़ें ज़्यादा पूछी जाती है। और इसके बाद में बात करते हैं, मैंने थोड़ी सी बातें लिखी है भाई, जितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हो सकती है सिलेक्ट कर करके आपके लेवल की, मज़ा आ जाएगा, पढ़ लो उसको। भारत का तो अपने पढ़, पढ़ लिया कि शक्ति है, आईआईटी मद्रास में 2018 नवंबर में बनाया था। दुनिया का पहला अगर माइक्रो प्रोसेसर बोले तो आपने देखा होगा लैपटॉप वगैरह अपन लेते हैं, इंटेल कंपनी के अच्छे आते हैं, सॉफ्टवेयर भी इंटेल के अच्छे आते हैं। तो इंटेल 4004 वेरी इंपॉर्टेंट है, ये है भाई दुनिया का पहला, ठीक है। तो वेरी इंपॉर्टेंट चीज समझ में आ गई, वेरी इंपॉर्टेंट है कि दुनिया का फर्स्ट माइक्रो प्रोसेसर है, उसका नाम है इंटेल 4004। अब जब नाम में इंटेल है तो बनाएगा कौन? इंटेल कंपनी बनाएगी। लिख दिया साइड में कहीं काम आ जाए। इंटेल कंपनी का हेडक्वार्टर या मुख्यालय, इंटेल, इंटेल कंपनी का जो हेडक्वार्टर है या जो मुख्यालय है वो कैलिफोर्निया यानी अमेरिका यूएसए के अंदर है। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? कैलिफोर्निया अमेरिका के अंदर है। तो दुनिया का पहला माइक्रो प्रोसेसर का क्या नाम हो गया? इंटेल 4004। माइक्रो प्रोसेसर जो है ना, आज का अपना सीपीयू, पहले के कंप्यूटर में सीपीयू नहीं होता था, ठीक है। आज का जो अपना सीपीयू होता है, जिसको अपन कहते हैं ब्रेन ऑफ कंप्यूटर, कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है वो, बिल्कुल वही माइक्रो प्रोसेसर है। माइक्रो प्रोसेसर को कंप्यूटर का दिमाग, कंप्यूटर का ब्रेन, कंप्यूटर का मस्तिष्क या कंप्यूटर ऐसा मान लो सीपीयू कहा जाता है। हार्ट ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है, हार्ट ऑफ कंप्यूटर है, ये ध्यान रखें micro processor. Very very important है, रिपीट क्वेश्चन है कि heart of computer, heart of computer, computer का दिमाग, कंप्यूटर का ब्रेन, कंप्यूटर का मस्तिष्क या सीपीयू, माइक्रो प्रोसेसर, ठीक है ना। ये प्रश्न बहुत बार आया है। अब है भाई अपनी प्यारी पांचवी पीढ़ी, लास्ट पीढ़ी, जिसमें अभी वर्तमान युग के अंदर जो पीढ़ी चल रही है वो है पांचवी पीढ़ी। पांचवी पीढ़ी में आपको पता सुपर कंप्यूटर आने लग जाएंगे। तो हार्डवेयर सबसे वेरी इंपॉर्टेंट है, तो इसका वेरी इंपॉर्टेंट याद कर लेना ULSI, ultra large scale integration. उसमें था वी, उसमें क्या था V, VLSI very large, very large scale integration. इसमें ultra large, ultra large scale integration, बाकी यही है। उसमें भी स्टोरेज कैपेसिटी ज़्यादा थी, इसमें स्टोरेज कैपेसिटी ऑफ कोर्स बहुत ज़्यादा है। और स्टोरेज कैपेसिटी के लिए ये क्या करेंगे, ये ऑप्टिकल डिस्क का प्रयोग करेंगे। वेरी इंपॉर्टेंट है, डिस्क जानते हो सीडी ड्राइव की तरह मान के चलिए आप, तो वो है। तो वेरी इंपॉर्टेंट है कि ऑप्टिकल डिस्क का प्रयोग किसके लिए किया जाता है, तो क्वेश्चन आएगा स्टोरेज के लिए। स्टोरेज का मतलब है क्षमता, संग्रहण क्षमता, स्टोरेज के लिए किया जाता है। दूसरी बात, ऑप्टिकल डिस्क का प्रयोग संग्रहण के लिए तो किया जाता है या डेटा कलेक्शन के लिए तो किया जाता है, डेटा को सेव करने के लिए तो किया जाता है, लेकिन कौन सी पीढ़ी में, तो पांचवी पीढ़ी में। फिर है इंटरनेट, वेरी इंपॉर्टेंट है भाई। टाइम पीरियड तो याद है ना, 1990 से अब तक का टाइम पीरियड है ना, 90 से लेके अब तक का। इसमें इंटरनेट का प्रयोग होने लग गया, ईमेल का प्रयोग होने लग गया। चार पीढ़ी तक इंटरनेट ईमेल नहीं था, अब आ गया। और डब्ल्यू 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 का भी विकास इसी पीढ़ी में, world wide web, world wide web, इसका भी जो प्रयोग या डेवलपमेंट या विकास है वो इसी पीढ़ी में हुआ। ये पांचवी पीढ़ी की सबसे इंपॉर्टेंट बात है, बहुत बार आया हुआ है कि इंटरनेट का उपयोग या इंटरनेट का विकास या इंटरनेट का आरंभ कौन सी पीढ़ी में हुआ, पांचवी में। ईमेल का पांचवी में, W W dot world wide web का पांचवी में, स्टोरेज कैपेसिटी के लिए ऑप्टिकल डिस्क का प्रयोग पांचवी में, ठीक, हार्डवेयर यूएलएसआई। इस पीढ़ी के कंप्यूटर बहुत बड़ी बात है क्योंकि अब दुनिया एआई पर चलने वाली है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ठीक है ना, कृत्रिम बुद्धि, हर काम कृत्रिम बुद्धि इस पर आधारित है। तो किस जनरेशन के या किस पीढ़ी के कंप्यूटर एआई पर आधारित है, तो पांचवी पीढ़ी कंप्यूटर एआई पर आधारित है, वेरी इंपॉर्टेंट है। एग्जाम्पल आईबीएम नोटबुक, अब आपको बताया नोटबुक नोट चलते हैं आजकल, पेंटिनम, पेंटिनम पीसी और सुपर कंप्यूटर, और भारत का पहला परम तो कह रही है, तो ये सुपर कंप्यूटर ही है पहला। तो ये सारे एग्जाम्पल है। एग्जाम आएगा कि आया हुआ आएगा क्या कि सुपर कंप्यूटर कौन सी पीढ़ी की, कौन सी पीढ़ी में सुपर कंप्यूटर का विकास हुआ, तो पांचवी पीढ़ी में। आईबीएम नोटबुक का, आईबीएम वही अमेरिका की कंपनी है, पेंटिनम पीसी, ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है पांचवी पीढ़ी। अब मैंने कुछ बातें भाई बहुत बेसिक, बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल लिखी है अदर इंपॉर्टेंट फैक्ट करके, बहुत ज़्यादा। एक तो पहली बात तो इतनी ईजी है आप सोचोगे इतनी ईजी, लेकिन ईजी नहीं है। उसने बड़ी दुविधा में डाल दिया था लोगों को। सुपर कंप्यूटर, अब जैसे सुपर कंप्यूटर है तो हिंदी में भी आप ऐसे लिख देते हो सुपर और ये लो साहब कंप्यूटर, ठीक है ना। तो आप सोचते हो सुपर कंप्यूटर तो सुपर कंप्यूटर ही है। अब उसने पूछा कि सुपर कंप्यूटर है, सुपर कंप्यूटर है, अब वहां पर सुपर कंप्यूटर लिखा हुआ नहीं था, वहां लिखा हुआ था महाअभिकलित्र। इंग्लिश मीडियम के लिए तो कोई दिक्कत नहीं, अगर पेपर दोनों भाषाओं में अगर आता है। आजकल क्या है कि जो जिस भाषा के आजकल उस पेपर को वैसा करने लगे ताकि पेपर बचे, ठीक है, और इतना वरना बल्क में देना पड़ता है, तो इसलिए वो बड़ा इश्यू हो गया। तो जो जिस मीडियम का है उसको वैसे वैसा ही पेपर मिलेगा। तो अगर ये वर्ड हिंदी मीडियम वाले के अगर इंग्लिश मीडियम इंग्लिश में लिखा होता तो नीचे पढ़ लेते सुपर कंप्यूटर तो समझ जाते। लेकिन अगर ये सिर्फ हिंदी मीडियम को सिर्फ हिंदी का ही पेपर मिले और वहां पर लिखा रहे कि महाअभिकलित्र, आप दुविधा में नहीं पड़ जाओ कि महाअभिकलित्र क्या है। तो सुपर कंप्यूटर को ही बोला जाता है महाअभिकलित्र, ये ध्यान रखना, ठीक है ना। अरे बड़ी गहराई की बातें, मैं ये चाहता हूँ कि एक सिली मिस्टेक की वजह से, एक छोटी सी गलती की चूक की वजह से अपन ऐसा ना कर दें, ठीक है, वो चीज़ है। आदित्य, आदित्य की मैं अगर बात करूं, क्योंकि छोटी चूक बड़ी हो जाती है भाई, है ना। जैसे अपने यहाँ आज गोल्ड मिलता अपने फोगाट बहन को, लेकिन अब वेट की इशू हो गया, सौ ग्राम वेट का बड़ा इशू बना उनका, और जो उन्होंने मेहनत की थी भयंकर तरीके से, पीछे दो तीन सालों की ज़िंदगी उन्होंने पूरी मेहनत में लगाई है, लेकिन क्या बने। हालांकि गोल्ड अपन तो ऐसा ही मानेंगे गोल्ड उन्होंने जीत लिया है विनेश फोगाट बहन ने, बिल्कुल अपन यही मान के चलेंगे, क्योंकि हंड्रेड परसेंट गोल्ड अपना ही है वो तो। लेकिन खैर कोई बात नहीं, वो थोड़ी सी उनकी वेट वाला इशू बन गया। देखो वो तो रूल, जो रूल होते हैं, रूल तो रूल ही होते हैं, तो वही चीज़ है। इसलिए छोटी बड़ी चूक नहीं होनी चाहिए, हर हालत अपन को मेहनत में थोड़ी कसर नहीं रखनी है, पूरा ध्यान रखना है, पहले से प्लानिंग रखो। आदित्य की मैं अगर बात करूं तो भारतीय मौसम विभाग संस्थान पुणे, ठीक है ना, भारतीय मौसम विभाग संस्थान पुणे जो है उसके द्वारा ये आदित्य जो सुपर कंप्यूटर है वो बनाया गया। समझ में आ गई ना, वेरी इंपॉर्टेंट है, भारतीय मौसम विभाग संस्थान पुणे के द्वारा। अब आपसे पूछा जाएगा आदित्य क्या है, तो आंसर हुआ सुपर कंप्यूटर है। फिर अगला अगला क्वेश्चन आ सकता है कि आदित्य सुपर कंप्यूटर कहाँ बनाया गया, तो भारतीय मौसम विभाग संस्थान पुणे के द्वारा बनाया गया। फिर है परम ईशान। परम ईशान क्या है भाई? वैसे तो परम शब्द लिखते ही समझ जाना सुपर कंप्यूटर भारत के हैं वो, परम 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 है ना, लेकिन भारत का अभी ताजा नवीनतम सुपर कंप्यूटर है वो है परम ईशान, ठीक है। फिर है फ्लो सॉल्वर, इंग्लिश में लिख दिया मैंने। फ्लो सॉल्वर जो है वो नेशनल एरोनॉटिक्स लेबोरेटरीज बेंगलुरु, ठीक है ना, उसके द्वारा उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में बनाया गया। ये भी हमारा सुपर कंप्यूटर ही है, ठीक है ना। तो ये कुछ डाटा है, उसको चाहे आप तो जहां आपने सुपर कंप्यूटर के बाद लिखी वो लिख लो, वरना पांचवी जनरेशन के जस्ट बाद में मैंने बिल्कुल सही जगह लिखा है, यहाँ पे लिख सकते हो, क्योंकि पांचवी जनरेशन में ही सुपर कंप्यूटर आए थे, ये ध्यान रखना। तो ध्यान रखना कि फ्लो साल्वर जो है वो क्या है? फ्लो साल्वर सुपर कंप्यूटर है, आदित्य सुपर कंप्यूटर है, परम ईशान सुपर कंप्यूटर है। सुपर कंप्यूटर को महाभिकलित्र कहते हैं। फ्लो साल्वर कहाँ किसके द्वारा बनाया गया? नेशनल एरोनॉटिक्स लेबोरेटरीज बेंगलुरु के द्वारा 1980 में बनाया गया। भारत सुपर कंप्यूटर बनाने वाला पांचवां देश बन गया है। सबसे पहले की बात करें तो अमेरिका है, जापान है, इसराइल है, चाइना, इन्होंने सुपर कंप्यूटर बना रखे हैं और भारत इस कैटेगरी में पांचवां देश बन गया है जिसने सुपर कंप्यूटर का निर्माण अपने देश में किया, ठीक है ना। इसके बाद में अगर मैं बात करूं लैपटॉप की, है ना, अब हर किसी की पसंद है लैपटॉप। विश्व का पहला लैपटॉप था इप्सन, ठीक है ना, उन्नीस सौ इक्यासी में बना था भाई इप्सन, विश्व का पहला लैपटॉप। ऐसे लिख लो, काम आता है, छोटा fact है, बेसिक fact है, पूछ लिए जाते हैं। कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? कंप्यूटर लिटरेसी डे, ठीक है ना, तो दो दिसंबर को। बहुत बेसिक क्वेश्चन आ जाते हैं कभी कभी, ठीक है ना, और R S C I T वाले तो झंडे गाड़ देंगे। तो कंप्यूटर साक्षरता दिवस या कंप्यूटर लिटरेसी रेट पूरे वर्ल्ड लेवल पर मनाया जाता है दो दिसंबर को। एक मैंने बात लिखी है भाई, ये अपने वीडियो के एग्जाम में पूछा गया था, वीडियो 2021-22 में जो एग्जाम हुआ था ना, उसमें एकल बस संरचना, ठीक है, ये क्या है कि पहले ये जो मिनी और माइक्रो कंप्यूटर होते हैं ना, जो अपने पहली पार्ट वन में पढ़ा था, उसके अंदर ये एक बस, ये आप ये मत सोचना ये वो बस है, हाँ बिल्कुल वैसे तो छोड़ सोच सकते हो एक बस ही है, मतलब ये क्या डेटा को ऐसे भेजने का काम करती है, लेकिन इसमें क्या है कि एकल है, ये एक बारी में एक ही जैसे बंदा काम करता है ना वैसे, इसलिए मिनी और माइक्रो में लगी है। मिनी माइक्रो कंप्यूटर में क्या होता है, एक बारी में एक बंदा ही काम कर सकता है ना वैसे। तो एकल बस संरचना ये प्राथमिक तौर पर मिनी और माइक्रो कंप्यूटर में पाई जाती है, बस इतना सा याद कर लेना आप तो। बाकी मैं एक बात करता हूं, टेलीफोन रिले, लाइट वाले बल्ब और बैटरी, इनका प्रयोग करते करते हुए विश्व का जो पहला इलेक्ट्रॉनिक कैलकुलेटर बनाया था जिस बंदे ने, जिसने टेलीफोन वाले जो रिले होते हैं वो यूज किया, लाइट के बल्बों का प्रयोग किया और बैटरी, इन तीनों का मिक्स प्रयोग करके एक कैलकुलेटर बना दिया था जो गणना करने में काम आता था। उस बंदे का नाम है जॉर्ज स्टिबेट्स, ठीक है ना, जॉर्ज स्टिबेट्स नाम था। ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान कर लेना। एक जो कारें होती है अपनी कार्स, ठीक है, जो अपन कार देखते हैं ना, उन कार में जो स्पीडोमीटर होता है, स्पीड बताता है जो है ना, ऐसे बिल्कुल। तो कार में लगा गति मापक यंत्र, स्पीड मेजरमेंट वाला, जो जो स्पीड को मापता है कि सौ पे चल रही है, एक सौ बीस पे चल रही है, अस्सी पे चल रही है, वो एनालॉग कंप्यूटर ही है वो, ठीक है ना, जो अपने पढ़ा था कल एनालॉग कंप्यूटर। तो ध्यान रखें, कार में लगा जो गति मापक यंत्र होता है वो कोई और नहीं, वो एनालॉग कंप्यूटर होता है, ठीक है ना। और उसके बारे में अपन पढ़ चुके, एनालॉग कंप्यूटर क्या होता है, एनालॉग कंप्यूटर का क्या यूज है, वेरी इंपॉर्टेंट है।
अगली बात है आकाश टेबलेट, भाई ये भारत का है और हम इस पे दावा कर रहे हैं। आकाश टेबलेट पीसी, पीसी मतलब पर्सनल कंप्यूटर, टेबलेट छोटा सा होता है। हम ये दावा कर रहे हैं कि ये विश्व का सबसे छोटा कंप्यूटर है, ठीक है ना, यानी कि विश्व का सबसे सस्ता, जिसे डेटा विंड कंपनी हैदराबाद द्वारा बनाया गया था। हम कहते हैं कि विश्व का सबसे सस्ता है ये आकाश टेबलेट, हमारे डेटा विंड कंपनी हैदराबाद के द्वारा बनाया गया है। हम ऐसा दावा करते हैं, काफ़ी लोग इसको मानते भी है, तो कोई दिक्कत नहीं है, हमारा है, हम दावा करते हैं हम सबसे सस्ता बना रहे हैं, तो वह आकाश टेबलेट याद कर लेना, इंडिया का है, क्वेश्चन आया हुआ है, आया हुआ है। बाकी हालांकि मैंने ये बात एनिमेशन की ऐसे लिख दी है, वैसे एनिमेशन वाली बात अपन पावर पॉइंट में पढ़ेंगे जब फाइलों का एनिमेशन किया जाता है। तो एनिमेशन वर्ड का मतलब क्या है कि जो फिक्स चित्र है, डायग्राम वगैरह, कुछ फोटोज वगैरह, एक जगह स्थिर है वो, उनको अपन चल चल जैसे एक से बढ़ा के स्लाइड की तरह चल रही है, कोई घूम रही है, तो उनको गति देना है ना, एक जगह स्थिर है उनको गति देना, मूवमेंट करवाना एनिमेशन कहलाता है। एक भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, अपने चार्ल्स बेबेज पढ़ा था, और चार्ल्स बेबेज जो कंप्यूटर के फादर हैं, कंप्यूटर के जनक है, उनके साथ में एक ऐसा मान लो कि लेडी थी, महिला थी, लेडी लवलेश, लवलेश नाम इनका, लेडी लवलेश। इन्होंने प्रथम प्रोग्रामर लैंग्वेज बनाई थी, मतलब एक प्रोग्राम में जो इटालियन लैंग्वेज को अंग्रेजी में ट्रांसलेट करके उसने एक पूरा प्रोग्राम बनाया था, इसलिए लेडी लवलेश को प्रथम प्रोग्रामर बोला जाता है। दो बातें हैं, एक प्रश्न आएगा कि प्रथम प्रोग्रामर कौन है विश्व का, तो लवलेश, लेडी लवलेश। या फिर एक प्रश्न आ जाए कि प्रथम महिला कौन है, तो भी लेडी लवलेश ही है। तो ध्यान रखें, प्रथम प्रोग्रामर है जिन्होंने प्रोग्राम बनाया, यानी प्रोग्रामर का मतलब है किसी ऐसी भाषा को ट्रांसलेट अदर भाषा में कर देना, एक हमें ईजी बना देना, तो वो लेडी लवलेश थी जो चार्ल्स बेबेज के साथ में काम किया था। अब अब कुछ बातें बहुत तगड़ी लगाता हूं भाई। भारत में सबसे जो ई मित्र सुनते हो ना, फॉर्म वगैरह भरते हो, तो भारत में सबसे पहले ई मित्र सेवा है ना, वो राजस्थान राज्य में ही स्टार्ट की गई थी 2004 में। हाँ, राजस्थान जिंदाबाद। तो ध्यान रखें, भारत में सबसे पहले ई मित्र सेवा जो स्टार्ट की गई थी 2004 में राजस्थान से शुरू हुई। भारत में प्रथम कंप्यूटरीकृत जो डाकघर होते हैं, डाकघर जानते हो ना, वो नई दिल्ली में प्रथम कंप्यूटरीकृत, पूरा का पूरा कंप्यूटरीकृत डाकघर है वो नई दिल्ली में स्थापित हुआ। मतलब कंप्यूटर से रिलेटेड बातें हैं ये। और भारत का प्रथम एआई, ये तो बड़ी गजब की बात है, राजस्थान फिर जिंदाबाद है। एआई का मतलब है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, कृत्रिम बुद्धि। ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तो बहुत बार पूछा भी जाएगा। भारत का प्रथम एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, कृत्रिम बुद्धि पर आधारित कंप्यूटर आईआईटी जोधपुर में स्थापित किया गया है। वेरी इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है ना।
और बाकी भाई मैंने एक छोटी सी बात और लिख दी, बहुत इंपॉर्टेंट भी, कंप्यूटर का यूज कहाँ कहाँ पर है, ये क्वेश्चन भी आया हुआ है और R S C I T वाले झंडे काट देंगे, सी ई टी का तो कहना ही क्या। डेटा प्रोसेसिंग में काम करता है, सूचनाओं का आदान प्रदान करने में कंप्यूटर का यूज है, उपयोग है, शिक्षा के क्षेत्र में है, वैज्ञानिक अनुसंधान यानी कि जो साइंटिफिक रिसर्च किया जाता है, रेलवेज और वायुयान के अंदर आपको आरक्षण करवाना है, टिकट बुक करवानी है, उसमें किया जाता है, बैंकिंग फील्ड में है, चिकित्सा मेडिकल के अंदर है, डिफेंस में है, रक्षा में है, और स्पेस टेक्नोलॉजी अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के अंदर है, कम्युनिकेशन के अंदर है, बिजनेस एंड व्यापार ट्रेड मान लो, ट्रेड एंड बिजनेस उद्योग एवं व्यापार में, इंडस्ट्री एंड ट्रेड में बोल लीजिए, उद्योग और व्यापार में है, एंटरटेनमेंट मनोरंजन में है ही है, अपन मूवीज़ वगैरह देखते हैं बड़े बड़े थिएटर्स में, प्रकाशन पब्लिशिंग, किसी बुक का किसी भी चीज़ का पब्लिशमेंट करना है तो अपन कंप्यूटर के माध्यम से करते हैं। पूरा का पूरा आज प्रशासन जो एडमिनिस्ट्रेशन है अपना पूरा कंप्यूटरीकृत हो गया है, कंप्यूटर पर डिपेंड। आपको पता है प्रशासन जो है वो पूरा का मतलब आज जितने भी गवर्नमेंट ऑफिस है उन सब गवर्नमेंट ऑफिस के अंदर आपको पता है कंप्यूटर है, कंप्यूटर से सारा आदान प्रदान होता है, फाइल्स वगैरह का, किसी भी चीज़ों का, कोई भी डेटा को स्टोर करके रखते हैं तो उसी में ही है। और डिजिटल लाइब्रेरी, पुस्तकालय का मतलब लाइब्रेरी होती है पूरी, वो बन गई। इन सभी क्षेत्रों में कंप्यूटर का यूज़ है। और एक बात बहुत तगड़ी लिखी है मैंने, आईबीएम, आईबीएम की बात कर रहा हूँ। ये जो आईबीएम बिजनेस जो कंपनी है, अमेरिकन कंपनी, इसको बिग ब्लू भी कहा जाता है। एक्चुअली इसका जो ऑफिशियल कलर है वो ब्लू है, इसलिए इसको बिग ब्लू भी कहते हैं। ये क्वेश्चन आया हुआ है, है ना, तो ध्यान रखिए। उसमें ये लिखा था कि आईबीएम जिसको कि बिग ब्लू कहा जाता है वो कहाँ की कंपनी है? अमेरिका। लेकिन हो सकता है उल्टा आ जाए कि अमेरिकन कंपनी आईबीएम को और किस नाम से जाना जाता है, तो इसको बिग ब्लू के नाम से भी जाना जाता है। ये था भाई सेशन, कैसा लगा? सिस्टम एक ही अपना, पहले आप मेरे को सुनेंगे, उसके बाद आप नोट्स बना सकते हैं। इसके बाद में जो पार्ट आएगा बहुत ज़बरदस्त होंगे। कंप्यूटर का कोर्स बड़ी जल्दी कर लेंगे, चिंता नहीं करें, आज एक सेशन और आएगा, ठीक है ना। कल छोटा मोटा मेरे बीच में काम हो जाता है, बट अब नहीं, थोड़ा आपके ज़्यादा ध्यान दूंगा, इसको विशेष तौर पे ध्यान रखें, ठीक है। मेहनत करें, हेल्थ का भी ध्यान रखें। मिलते हैं फिर नए सेशन के साथ में। और कोई भी डाउट अगर रह गया हो तो आप कमेंट कर सकते हो कि इस टाइम पर, जैसे वीडियो टाइम लिख दिया करो कि उस पर थोड़ा सा डाउट है, उसको नेक्स्ट पार्ट में समझा दिया जाएगा, ठीक है। मिलते हैं फिर अगले पार्ट में, जब तक आप पहले समझो, प्रॉपर नोट्स बनाओ, ठीक है, ओके।